इंदिरा मरी निवास में, राजीव मरा मद्रास में, संजय मरा आकाश में, लालू म'रेगा चास में, झारखंड बनेगा उसकी लाश पे।
इंदिरा मरी निवास में, राजीव मरा मद्रास में, संजय मरा आकाश में, लालू म'रेगा चास में, झारखंड होगा उसके लाश में।
इंदिरा मरी निवास में, राजीव मरा मद्रास में, संजय मरा आकाश में, लालू म'रेगा चास में, झारखंड बनेगा उसकी लाश पे। दरअसल Suraj mandal ने ये विवादास्पद बयान दिया है। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए lalu प्रसाद yadav पर ये जो विवादास्पद बयान दिया है, इसके बाद RJD भाजपा पर काफी आक्रामक हो गई है। आपको बताते चले कि Suraj mandal अपने पुराने बयानों को दोहरा रहे थे और दरअसल Suraj mandal ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि lalu प्रसाद yadav ने कहा था कि झारखंड उनकी लाश पे बनेगा और उसी समय उन्होंने ये बयान दिया था। उन्होंने अपना पुराना बयान लोगों को याद दिलाया और कहा कि lalu प्रसाद yadav जिंदा है और lalu प्रसाद yadav ने ये संकल्प लिया था कि उनकी लाश पे ही झारखंड का निर्माण होगा। आज lalu प्रसाद yadav अपने संकल्प से पीछे हट चुके हैं। lalu प्रसाद yadav जिंदा हैं, लेकिन झारखंड बन गया और झारखंड बने हुए लगभग दो दशक से भी ज़्यादा हो चुके हैं। इसके बाद ये बयान काफ़ी सुर्खियों में है। वहीं आपको बताते चले कि lalu प्रसाद yadav इन दिनों काफ़ी चर्चा में है। lalu प्रसाद yadav पर सीबीआई जिस तरीके की कार्रवाई कर रही है उससे भी वो चर्चा में है। वहीं lalu प्रसाद yadav की जमानत कैंसिल कराने को लेकर सीबीआई अदालत पहुंची थी। अब इस पे भी राजनीति शुरू हो गई है और नेताओं के बयान आने शुरू हो गए हैं, जहां चिराग पासवान ने अपने चाचा कहे जाने वाले lalu प्रसाद yadav के लिए एक ऐसा बयान दिया है जिसे राजनीतिक हलकों में काफी उछाल आ गया है। आपको बताते चले कि चिराग पासवान ने साफ-साफ कह दिया कि lalu प्रसाद yadav खुद कह चुके हैं, कई बार मंच से कह चुके हैं कि अब वह पूरी तरीके से फिट हो चुके हैं, पूर्ण स्वस्थ हो चुके हैं। अब वह नरेंद्र मोदी को, इस देश के प्रधानमंत्री को फिट कर देंगे तो फिर आखिर उनको स्वास्थ्य कारणों से जो जमानत मिली थी उसकी रिव्यू की जरूरत है। यानी कि चिराग पासवान साफ-साफ कह रहे थे कि lalu प्रसाद yadav को स्वास्थ्य कारणों से बेल मिली थी, लेकिन lalu प्रसाद yadav जब स्वस्थ हो चुके हैं तब रिव्यू करके उनको फिर से जेल भेज देना चाहिए। और इसी बात को लेकर नीतीश कुमार का भी बड़ा बयान आया है और नीतीश कुमार ने कहा है कि केंद्र सरकार के इशारे पर सीबीआई और ईडी विपक्षी दलों के तमाम नेताओं पर लगी हुई है। वहीं आपको बताते चले कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को भी ईडी ने सम्मन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया था और 14 अगस्त को बुलाया गया था, उसके बाद 24 अगस्त को बुलाया गया, लेकिन झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी की पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं और 14 अगस्त को वो ना पहुंचे और ना ही 24 अगस्त को पहुंचे, बल्कि अब हेमंत सोरेन ईडी दफ्तर न जा करके सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और सुप्रीम कोर्ट से उन्होंने दरख्वास्त की है, याचिका डाली है कि ईडी उन्हें जानबूझकर परेशान कर रही है। आपको बताते चले कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अरबों के जमीन घोटाले में आरोपी बनाए जा रहे हैं और उनसे इसी बाबत ईडी पूछताछ के लिए बुलाई थी। हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि प्रेम प्रकाश अभी जेल में हैं। इसी के साथ साथ काफ़ी सारे लोग अभी जेल यात्रा पर हैं और हेमंत सोरेन के काफ़ी करीबी अधिकारी भी जेल यात्रा पर हैं और ईडी लगातार, ईडी का कहना है कि उन्हें हेमंत सोरेन के खिलाफ भी काफ़ी सारे अहम सबूत मिले हैं और हेमंत सोरेन से वह पूछताछ करना चाहती है, लेकिन हेमंत सोरेन सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं। वहीं लालू प्रसाद यादव के भी जमानत को खारिज कराने के लिए सीबीआई सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी। वहां पर कपिल सिब्बल ने मानवता के आधार पर और स्वस्थ कारणों का हवाला देकर के लालू प्रसाद यादव की जमानत खारिज करने ना करने की अपील सुप्रीम कोर्ट से की और इसके बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक महीने सॉरी डेढ़ महीने के बाद का वक्त दे दिया है और सीबीआई का कहना है कि दरअसल डेढ़ महीने के बाद जो वक्त दिया गया है उस दिन सीबीआई ऐसी ऐसी दलीलें पेश करेगी और ऐसे सबूत सुप्रीम कोर्ट के सामने रखेगी कि लालू प्रसाद यादव की जमानत याचिका खारिज हो जाए। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल Suraj mandal के इस बयान को आने के बाद Tejashwi Yadav का भी बहुत बड़ा बयान आया है और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि भाजपा नेता लालू प्रसाद यादव के खिलाफ साजिश रच रहे हैं। लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था और उन्हें डॉक्टर ने ही बैडमिंटन खेलने की सलाह दी थी और इसी बात को लेकर सीबीआई अदालत पहुंची थी कि लालू प्रसाद यादव बैडमिंटन खेल रहे हैं और बैडमिंटन खेलने को लेकर एक आधार बनाया गया था, उन्हें स्वस्थ बताया गया था। अब इसी बात को लेकर जब Suraj mandal का बयान आ गया है तो काफ़ी सुर्खियों में है। हालांकि इन सारे मामलों पर हमारी नज़र बनी हुई है और जैसे इस मामले में कुछ नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.